पर्टिकुलर एक स्टॉक के अंदर लिक्विडिटी की प्लेसिंग को हम लोग कैसे पकड़ सकते हैं और कैसे हम एक लिक्विड स्टॉक्स की प्लेसिंग को फाइंड करने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। बिकॉज बहुत ज़्यादा अगर आपने इसे पॉइंट को समझ लिया और इसको और भी अगर इंप्रूव किया अपने माध्यम से तो बहुत सारी ये हेल्प, ये लिक्विडिटी की प्लेसिंग्स आपकी कर देंगे। जैसे बजाज फाइनेंस का ये लेवल है, एक सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस यहाँ से बार बार अप डाउन अप डाउन कर रहा था और लास्ट में जाकर के प्राइस ने एक बहुत बड़ी पिन बारे बनाई। लोअर टाइम फ्रेम पर हम चलेंगे, इसको और जूम आउट जब हम करेंगे तो देखिए यहाँ पर कुछ एक सपोर्ट्स पॉइंट हम ड्रॉ करेंगे। लोअर टाइम फ्रेम के अंदर आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा। एक्चुअली ये लिक्विड स्टॉक्स हैं, अभी आगे चल करके इसको और अच्छी तरह से समझते हैं। यहाँ पर देखिए प्राइस ने क्या किया है, बार बार एक ही लेवल से इसने सपोर्ट्स फाइंड किए, अपसाइड एंड डाउन पर ये सपोर्ट, फिर प्राइस अपसाइड की तरफ चला गया और फिर इसने सपोर्ट लिया, अगेन अपसाइड की मूव, फिर से सपोर्ट और फिर अप में जाने के बाद ब्रेकआउट कर दिया। एक देखिए ये वाला पॉइंट है जहाँ पर थर्टीन्थ ऑफ मार्च को प्राइस ने गैप अप दिखाया था। आज इसी गैप अप में ही हमने अपने ग्रुप में सभी लोगों को शेयर कर दिया था कि यहाँ से एग्जिट कर जाइए और इसी के आसपास में हम भी निकल गए थे, बट हमने थोड़ा सा वेट किया था। प्राइजेस के अंदर सिंपली अगर हम देखें तो देखिए जो गैप बना है ना, एक अच्छे सपोर्ट की तरह मार्केट ने काम किया। या एक्चुअली जो गैप अप और गैप डाउन होते हैं, फिलहाल ये दूसरा सब्जेक्ट हमारा चला जाएगा। मेनली आज हम अपने टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करते हैं। देखिए ये जो गैप था 325 की जो कैंडल है, यहाँ से लेकर के प्राइस ने नेक्स्ट जो मूव हम लोगों को दिखाया है, ये एक सपोर्ट, यानी कि इतने बीच के जो ऑर्डर्स हैं ये हमारे बचे हुए हैं। यहाँ के जितने भी ऑर्डर्स हैं ये अभी तक हमारे एग्जीक्यूट नहीं हुए। प्राइस यहाँ पर आता ही है। किसी भी स्टॉक की सिद्धांत है अपने मार्केट का कि गैप हमेशा फिल होता है, आज नहीं तो कल। आगे बढ़ते हैं हायर टाइम फ्रेम पर जब हम बजाज फाइनेंस को देखेंगे, देखिए क्योंकि ये इस गैप को ही हमने आज के दिन अपने टारगेट्स के लिए इसका use किया था। ये एक सपोर्ट पॉइंट और डाउन साइड की तरफ ये जो गैप है यही हमारा आज का टारगेट था। सो, यहाँ से सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपनी ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। ट्रेड बुक में एक एक करके क्वांटिटीज़ एंड प्रॉफिट्स को देखते हैं कितने क्या प्रॉफिट्स वगैरह किए हैं। अगर आपने मेरे TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया तो उसको ज्वाइन कर सकते हो। मॉर्निंग में जैसे आज बजाज फाइनेंस को ट्रेड करते वक्त ही हमने इसको अपने TELEGRAM CHANNEL पर शेयर कर दिया था। सो, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपनी पोजीशन बुक ओपन करते हैं। ओवरऑल सोलह हज़ार आठ सौ पचास रुपये का टोटल प्रॉफिट हमने आज के दिन बजाज फाइनेंस के इस एक ट्रेड के अंदर हमने बुक किया था। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं एंड एक काफ़ी ठीक ठाक और डिसेंट सा प्रॉफिट आज के दिन हमने बजाज फाइनेंस के अंदर अचीव किया। डिजिट्स थोड़ी छोटी छोटी हैं तो अगर आप यहाँ का रेजोल्यूशन बढ़ा लोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा और हेल्प मिलेगी इससे क्लियरिटी देखने में। कल के ट्रेड के दौरान जितने हमें वेट करना पड़ा बजाज फाइनेंस में, एक्चुअली आज वेट करना नहीं पड़ा और अगर करते हो तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हमको मिलता है, बिकॉज निकल जाने के बाद में भी वो स्टॉक डेढ़ दो परसेंट गिरा है। ऑर्डर बुक यहाँ पर देखते हैं एक बार। सो टोटल जो क्वांटिटीज़ आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 145 क्वांटिटीज़ के साथ आज का ट्रेड हमने अपना एग्जीक्यूट किया था एंड 145 क्वांटिटीज़ हैं और जो इसके अंदर हमने अपनी एंट्री ली थी सात हज़ार दो सौ तीस रुपये पैंतालीस पैसे पर हमारी इसके अंदर अपनी एंट्री थी। पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट। सो स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाया था अपना seven two five two point one five पर हमारे स्टॉप लॉस था एंड टारगेट्स बुक किए थे सेवन डबल वन फोर पर सारे टारगेट्स हमने अपने बुक कर लिए थे। एग्जीक्यूशन जो हमारा हुआ था सेवन डबल वन फोर पर हुआ था। एंड ओवरऑल जो अपना प्रॉफिट है आज का सिक्सटीन पॉइंट एट के के अराउंड का प्रॉफिट है। सो थैंक यू एंड जैसे ही ट्रेड वगैरह हम एग्जीक्यूट कर लेते हैं, निकलते हैं बाहर, ये अपने ग्रुप में हम ग्रुप में शेयर कर देते हैं। सो आप मेरा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। मॉर्निंग में कोई भी स्टॉक्स है, निफ्टी वगैरह के, इनके सबके लेवल्स हम आपको मॉर्निंग में ही वहाँ पर दे देते हैं। सो, अब बात करते हैं अपने स्टॉक्स की एंड एक एक पॉइंट, एक एक candle higher and lower time frame पर इसको समझने की कोशिश करते हैं। लिक्विडिटी के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमें सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि लिक्विडिटी है क्या। समय थोड़ा सा कम है बिकॉज ट्रेड को भी एक्सप्लेन हमने किया और लिक्विडिटी को भी एक्सप्लेन करेंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो कोशिश करेंगे कि लिक्विडिटी के ऊपर एक बहुत अच्छा सा वीडियो बना करके हम आप लोगों के लिए इस वीकेंड पोस्ट करेंगे। आप लोग उसको देखोगे तो कुछ ना कुछ फ़ायदा ही होगा एंड इसमें भी बहुत सारी चीज़ें मैं भी हम कोशिश करेंगे भी समझाने की। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कॉमेंट्स कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। वापस अपने टॉपिक पर आते हैं। लिक्विड से हम ये समझ सकते हैं कि प्राइस का पर्टिकुलर वो एरिया जहां से हमारा प्राइस बार बार टर्न हो रहा हो अप साइड की तरफ, या फिर ये जो सपोर्ट इसका जस्ट आप वाइस वर्सा कर दोगे तो रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस में भी आपको सेम फॉर्मेशंस फाइंड करनी होंगी, सेम प्राइजेस के एक्शंस फाइंड करने होंगे कि किसी भी एक लेवल पर प्राइस जो हमारा आता है तो इसके अंदर एक सपोर्ट पॉइंट्स या फिर एक लेवल पर पहुंचने के बाद में उसका एक रेजिस्टेंस पॉइंट्स, जहां से प्राइजेस के अंदर ढेर सारे ऑर्डर्स लगते हैं, ऑर्डर फ्लो इसके अंदर आते हैं जिसको बोलते हैं लिक्विडिटी, जहां पर ढेर सारी क्वांटिटीज़ हमारी शो हो रही होती हैं या ढेर सारी क्वांटिटीज, क्वांटिटीज़ के साथ वहां पर ऑर्डर्स लग रहे होते हैं। अब ढेर सारी क्वांटिटीज़ के साथ अगर ऑर्डर लग रहे हैं तो आप ये खुद सेंस कीजिए कि ढेर सारी क्वांटिटीज़ कहाँ पर लगेंगी। अगर एक प्रोफेशनल ट्रेडर, अगर एक प्रोफेशनल इन्वेस्टर उसके अंदर एंटर होना चाह रहा है तो दो रीज़न से वो एंटर होगा, या तो उस स्टॉक के अंदर कोई अच्छी सी या फिर बुरी, दोनों ही तरह में, दोनों ही तरह की कोई भी न्यूज़ हो, या फिर उस स्टॉक के अब रिजल्ट्स वगैरह भी, ये सारी की चीज़ें हम लोग न्यूज़ में ही रखते हैं। क्लास वगैरह में जब इसको डिस्कस करते हैं तो काफ़ी डीप में जाना पड़ता है। अभी यहाँ पर सिर्फ आप इतना समझ सकते हो, कोई भी अगर एक न्यूज़ है, दूसरी चीज़ प्राइजेस के अगर पास्ट का कोई डाटा हमको वहाँ पर मिल रहा है, मतलब कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस, प्राइस बार बार हमारा, जैसे यहाँ पर देखिए ड्राइंग में क्या हो रहा है कि प्राइस जैसे इस लेवल पर आ रहा है यहाँ से ये अपसाइड की तरफ बूम हो रहा है, जैसे यहाँ पर प्राइस आ रहा है यहाँ से ये अपसाइड की तरफ बूम हो रहा है, मतलब कि ये कुछ एक सपोर्ट पॉइंट्स हैं कि जहां से मार्केट के अंदर क्वांटिटीज फ्लो होते हैं, जिसको कि बोलते हैं लिक्विड एरिया। अब अगर लिक्विड एरिया के लिए एक बहुत अच्छी सी कहावत है कि लिक्विड एरिया को फाइंड करिए इससे पहले कि आप खुद उस लिक्विडिटी का हिस्सा बन जाओ। इस बात को समझ रहे हैं, लिक्विडिटीज़ के एरिया को फाइंड करिए, मतलब कि इन पॉइंट्स को, इन एरियाज को आपको फाइंड करना है और यहाँ से एक ट्रेड या फिर एक इन्वेस्टमेंट के थ्रू आपको मार्केट को देखना है। अगर आप ये काम नहीं कर पाओगे तो आप इस लिक्विडिटी का, यहाँ से इस लिक्विड एरियाज के पास से प्राइजेस के अंदर जो मूवमेंट आए हैं ये अपसाइड के मूवमेंट आए हैं। इन मूवमेंट्स को कहा जाता है लिक्विड मूवमेंट्स। लिक्विडिटी आने के बाद में उसके अंदर जो मूवमेंट होता है वो लिक्विड मूवमेंट होता है।
तो आप उस लिक्विड मूवमेंट का हिस्सा ना बन जाओ, इससे पहले आप उस लिक्विडिटी के एरियाज को फाइंड कर लो, जिससे कि इस मूवमेंट को आप कैच कर पाओ, ना कि इस मूवमेंट की वजह से आप लॉस करो। प्रॉफिट करना है, लॉस नहीं करना है। अभी वापस हम लोग charts पर चलते हैं और charts पर समझने की कोशिश करते हैं, इसको बहुत अच्छी तरह से हम लोग देखेंगे। अभी यहाँ पर देखिए, एक काम करते हैं हम लोग, जितनी भी हमारी मार्किंग्स हैं इनको सबको डिलीट कर देते हैं। बिल्कुल नेकेड चार्ट हो गया, कोई भी मार्किंग नहीं है। अगर अब हम आपको बोलें कि यहाँ पर अपनी एक इंपॉर्टेंट कैंडल अगर हमको फाइंड करनी है, देखिए लास्ट कैंडल ने क्या किया है, मास्क किया है, प्रीवियस कैंडल को मास्क किया। अब ये मास्किंग की फॉर्मेशन ही वो जो हमने आपको strategy दी है ये वो नहीं है, बट सिर्फ और सिर्फ यहाँ से प्राइस ने मास्क किया है। इस मास्किंग का मतलब क्या होता है, हम लोग क्या इसका मीनिंग निकाल सकते हैं कि अब यहाँ पर जो एक कैंडल मेरे लिए इंपॉर्टेंट बनेगी वो है ये ब्लैक वाली कैंडल। इस ब्लैक कैंडल के अंदर ही इतने दिन से मूवमेंट हो रहा है, ये जो हमारी बड़ी वाली कैंडल है। क्यों? क्योंकि इसने देखिए क्या किया है, पिछले काफ़ी दिनों की जो वॉल्यूम्स हैं उनका ब्रेकआउट किया एंड ब्रेकआउट के साथ साथ में प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया है। अप साइड में जाने के बाद में प्राइस मेरा सस्टेन हुआ है, ऐसा नहीं है कि वहां से डायरेक्ट ये गिर गया है, नहीं, ये सस्टेन हुआ। अब ये जो जोन बन गया ना मेरा, ये एक लिक्विड जोन बना। कैसे? यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स का काफ़ी ज़्यादा रोल है। इतना डीप में हम इस पॉइंट को डिस्कस नहीं कर सकते, बट फिर भी समझाने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर देखिए ये जो एरिया आपका बना, मतलब seven double four seven point four zero, seven two three five point four five, इस जोन के अंदर ही आपकी मार्केट रुकी है। प्राइजेस के ब्रेकआउट कहीं हो रहे हैं? नहीं हो रहे हैं। प्राइस अप या फिर डाउन निकलने की कोशिश तो कर रहा है, बट अगेन प्राइस हमारा मेरी रेंज के अंदर आ जा रहा है। ये देखिए जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन तक प्राइजेस के अंदर की एक्टिविटीज हुई हैं वो भी, बट वॉल्यूम्स में देखिए क्या हो रहा है, लगातार उसकी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। प्राइजेस के ब्रेकआउट हुए बट प्राइस हमारे इतनी रेंज के अंदर आ गया, ब्रेकआउट हुए रेंज के अंदर आ गया। ये देखिए छोटा छोटा इशारा होता है जब मार्केट के अंदर हम काम कर रहे हैं, प्राइस एक्शंस को समझने की कोशिश कर रहे हैं, सीख रहे हैं ना, तो छोटा छोटा इशारा होता है कि जो मार्केट हमको कर रही होती है। बजाज फाइनेंस का चार्ट मेरे लिए कोई अलग से नहीं बना, बट देखने का जो नजरिया है वो डिफरेंट टाइप का आपको रखना होगा अगर मार्केट में आपको काम करना है। ये जो पूरा जोन है देखिए, जो हमने दो पॉइंट्स बोले ना, सेवन डबल फोर सेवन और नीचे वाला सेवन, इस रेंज के अंदर ही मार्केट हमारी टर्न हो रही है। और देखिए वॉल्यूम्स का आना, वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट होना, यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, ब्रेकआउट ब्रेकआउट, मतलब वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट लगातार होते चले जा रहे हैं और प्राइस मेरा बाहर नहीं निकल रहा है। यहाँ पर ये जो जोन बन रहा है ये लिक्विड जोन है। अब मार्केट के अंदर या तो डाउन या फिर अप साइड की जो भी मूव्स होंगे ना, ये बहुत स्ट्रॉन्ग मूव्स होती हैं। किसी भी एक लिक्विड जोन में फंस जाने के बाद में प्राइसेस के अंदर के जो ब्रेकआउट्स होते हैं ये बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। वापस अपने पुराने पॉइंट पर चलें, अभी हमने बताया कि अगर यहाँ पर स्मार्ट investors एंटर करते हैं तो दो रीजंस होंगे, या तो उसके अंदर कोई अच्छी सी न्यूज़ होगी या तो फिर वो इस तरह के लिक्विड जोन्स का वेट करते हैं कि प्राइजेस के अंदर के ये जो लिक्विड जोन्स हैं ये हमको मिले।
यहाँ पर क्या हो रहा है कि लोग आ रहे हैं, यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। अब जब प्राइस यहाँ से अप या फिर डाउन के मूव दिखाएगा तो इसके अंदर के जो मूवमेंट्स होते हैं वो कैच करने होते हैं, ये जोन इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर से हम बोल रहे हैं आपको, अगर समय मिलेगा तो इसके ऊपर एक डीप डिस्कशन का वीडियो हम आप लोगों के लिए ज़रूर अपलोड करेंगे, आप उसको देखिएगा। ओके, तो ओवरऑल जो बजाज फाइनेंस की आज हायर टाइम फ्रेम की मार्किंग थी वो ये थी। इस तरीके से आप सिर्फ बजाज फाइनेंस को ही नहीं, किसी भी स्टॉक को ट्रेड करो। रिलायंस पिछले दो दिन से अपसाइड की तरफ भाग रहा है, आज वो भी मेरी वॉच लिस्ट में था, लेकिन कल जित-, जितने बड़े मूवमेंट रिलायंस के अंदर हो गए हैं, आज भी उतने ही बड़े मूवमेंट उसके अंदर होंगे, इसकी एक्सपेक्टेशन थोड़ी सी कम थी हमको। अपने प्राइवेट ग्रुप में हमने मॉर्निंग में तीन स्टॉक्स दिए थे, बजाज फाइनेंस भी दिया था, सभी स्टॉक ने अच्छी परफॉर्मेंस दी है, लेकिन बजाज फाइनेंस को हमने अपनी प्रायोरिटी दी और आप सभी लोगों के साथ उसको शेयर किया था कि आप लोग इसको देखो, और वहाँ पर वॉइस मैसेज भी पोस्ट कर दिया था कि सिर्फ और सिर्फ सेलिंग ही देखना, अगर ये स्टॉक बाई हो रहा है तो होने दो, क्योंकि मेरा व्यू इसको लेकर के आज शॉर्ट का था, क्योंकि जो फाइनेंशियल सर्विसेज थी, जो स्टॉक अपना सेक्टर था, ये भी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं हमको माइनस में ही दिख रहा था। अब बढ़ते हैं अपने ट्रेड की तरफ। ट्रेड में क्या हुआ, हायर टाइम फ्रेम की मार्किंग्स आपको समझ में, सेम मार्किंग्स को हम कंटिन्यू करेंगे लोअर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर मॉर्निंग की एक कैंडल बनी थी 9:15 की कैंडल, और ये जो मेरी मार्किंग है 7235.45, ये एग्जैक्ट उसी लेवल की है, सेम लेवल है। यहाँ पर जब आप 9:15 का जस्ट लो मार्क करोगे तो देखिए पॉइंट कौन से निकल रहे हैं, 723.45, ये मेरा एंट्री का पॉइंट था। सवाल ये आता है कि यहाँ पर ही हमने एंट्री क्यों ली, जब इसका प्रीवियस डाटा भी आप मार्क करोगे, प्रीवियस डाटा ये वाला जो एरिया हमारा है ये एक सपोर्ट पॉइंट है। volume के साथ प्राइस ने अपने इस पॉइंट को डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखाया आज के दिन। देखिए यहाँ से अप साइड, यहाँ से फिर से अप साइड की सब तरफ डाउन और अगेन अप, डाउन, फिर अगेन अप और अगेन डाउन। आज इसने क्या किया, अपने सेम मूवमेंट जो कल के दिन इसने दिखाया था बजाज फाइनेंस ने, उसको कंटिन्यू कर दिया। और 9:15 का ब्रेकआउट मतलब डाउन साइड की तरफ की जो क्लोजिंग है वो 9:20 ने कर दी। और अगेन अब हम इसके अंदर वेट कर रहे थे रिट्रेसमेंट का। दूसरी चीज़, और lower to lower time frame पर आप जाओगे तो आपको और अच्छी तरह से समझ में आएगा कि देखिए इसके अंदर की मूवमेंट्स क्या हुई हैं। एक मदर कैंडल 915 के लो ने हमारी बनाई, उसके नीचे की तरफ भी क्लोजिंग कर दी। ये छोटे छोटे कंफर्मेशन हैं। प्राइस देखिए अप साइड की तरफ गया, अप में जाने के बाद में हमने क्या किया, अपनी इस कैंडल के जो स्विंग्स थे हमारे, हमने इन्हीं स्विंग को एक एज ए स्टॉप लॉस रखा। एंड स्टॉप लॉस के लिए जो एग्जैक्ट पॉइंट हमको मिला था 7252 का मिला था, 725, हाँ, ब-, ब-, एक रुपये का लगभग फ़र्क है, 7215.15 ये एरिया हमारा था। एंड इसके अंदर अब बारी थी टारगेट्स की, तो टारगेट्स हम क्या बुक करेंगे, फिर से देखिए वही बात आती है कि टारगेट्स के लिए हमने आपको बताया था कि हमने सिर्फ और सिर्फ जो use किया था आज के दिन वो था मेरा गैप अप और गैप डाउन का मेथड। ये जो जोन आप देख रहे हैं ना, इसको एज अ टारगेट हमने लिया।
और ये वाला लेवल यहाँ तक प्राइस को आना था। अब ये जो पूरा जोन बना ये भी एक तरह का लिक्विड जोन ही है। प्राइस ने क्या किया है, इस लेवल पर आ जाने के बाद में इसके अंदर की एक्टिविटी देखो आप। प्राइस जैसे ही यहाँ पर आया, हमने आप लोगों से बोल दिया था कि आप लोग यहाँ से बाहर निकल सकते हो, इसने टारगेट्स अपने पूरे कर लिए। लेकिन फिर मार्केट हम लोगों के निकल जाने के बाद में इसने एक हाई लगाया और यहाँ से मार्केट गिर गई, फिर हाई और अगेन गिर गई। मतलब लगभग डेढ़ से दो परसेंट का मूव और मार्केट ने दिखाया है। तो ये होता है रिजल्ट एक अच्छी स्टडी का, ये होता है रिजल्ट एक अच्छे लेवल के पेशेंस के साथ जब आप मार्केट में बैठ करके काम करोगे तब। यहाँ पर एग्जैक्ट जो हमारी एग्जिट हुई थी सेवन डबल वन फोर पर हमने यहाँ पर अपनी जो एग्जिट हमने मारी थी seven double one five point six zero का हमारा वो था कि हम निकलेंगे, बट एक रुपये और थोड़ा सा सस्ता हमको प्राइस मिला, एक डेढ़ रुपये, तो सात हज़ार एक सौ चौदह रुपये पर हम यहाँ से बाहर निकल गए थे। इस एक पॉइंट पर हम यहाँ से बाहर निकल गए थे। जब भी रिजेक्शन वगैरह छोटे टाइम फ्रेम पर हमको देखे तो यहाँ से हम बाहर निकले। तो ओवरऑल ये आज का ट्रेड था एंड ट्रेड के साथ साथ में किस तरह से हमने ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया, क्या इसके पीछे की साइकोलॉजी, क्या मेथड्स हैं, लिक्विडिटी वगैरह हो गई, ये सारी चीज़ें आपको समझाई हैं। वीडियो अगर अच्छा लगता है, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है, सारे कॉन्सेप्ट्स को लिखो, समझाओ, इनको पढ़ो और उनको बैठ करके <laughs> रिकॉर्ड करो, एडिट करो और आप लोगों के साथ उसको शेयर करो। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा एंड अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिएगा। थैंक यू एंड अब हम मिलते हैं अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में। कोई भी अच्छा सा स्टॉक मिलेगा तो आप लोगों के साथ ज़रूर उसको हम शेयर करेंगे। Thanks and we will meet again.